नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। क्या 2024 का चुनाव बगावत का चुनाव है? क्या 2024 में वो सारे मिथक टूट जाएंगे कि हमारा कोई बड़ा नेता है, हमको हर हाल में उसकी बात माननी है? लेकिन जो लक्षण है, जो आसार है, जो इशारा है और जो हो रहा है बिहार की रणभूमि में, उससे ऐसा लगता नहीं कि 2024 में कोई किसी की बात मानने को लिए तैयार है। शुरुआत करते हैं नवादा से, जहां पर घमासान मचा हुआ है। लालू प्रसाद के खिलाफ ही यादवी सेना मैदान में है। एक बड़ी बैठक हुई है नवादा में। विनोद यादव जो संभावित उम्मीदवार थे आरजेडी की तरफ से, राजबल्लभ यादव के भाई थे, पूरी तैयारी थी चुनाव लड़ने की, लेकिन ऐन मौके पर श्रवण कुशवाहा को नवादा से आरजेडी का टिकट दिया गया। बवाल होना तय था, बवाल हो गया। बड़ी बैठक की है उन्होंने और सबसे बड़ी बात यह है कि उस बैठक में उनकी भाभी और विधायक विभा जी भी आई हुई थी। इसके अलावा रजौली के जो विधायक हैं प्रकाश वीर जी, वो भी आए थे और एमएलसी जो है उनके बेटे, वो भी वहां पर थे। इसका मतलब है कि एक चुनौती देने की कोशिश की गई कि लालू जी ने आपने जो फैसला लिया वो एक गलत फैसला था, वो फैसला होना नहीं चाहिए था। आइए देखिए, एक बानगी देखिए, कल जो बैठक हुई है वहां पर आप खुद देखिए।
महोदय, है ना ये चीज ये मैं गलत बोल रहा हूं? कैसे लोगों को ठीक तेजस्वी दे दिया सौदाबाज को। कल मैंने सुना है रात में, मेरे पास क्लिप मौजूद है, बोलिए तो मैं सुना देता हूं कि दो टिकट चार में हमें दो दे दिया कुशवाहा को, आप जो है सो बढ़ चढ़ के जो है सो बिहार में दीजिए, कुशवाहा को दे दीजिए दस बारह सौ सीट, हम आपके साथ हो जाएंगे। साफ सुथरा बोल रहा है, नहीं सुने नहीं बोल रहा है। कैसे लोगों को टिकट दे दिया आपने, आपके साथ रहेगा। और स्वर्गीय जेएल यादव का परिवार अच्छा में बुरा में आपके साथ था, आपके साथ है और आपके साथ रहेगा।
तो तस्वीरें बताती है कि स्थिति सामान्य नहीं है। 28 तारीख को क्या दो दो नॉमिनेशन हो जाएगा? श्रवण कुशवाहा 28 तारीख को अपना नॉमिनेशन करने वाले हैं, लेकिन विनोद यादव के तरफ से भी ऐलान है कि 28 को एक नॉमिनेशन और होगा, वो होगा विनोद यादव का। लगातार बैठकों का दौर जारी है, मनाने का भी दौर जारी है, लेकिन कार्यकर्ताओं का जो तेवर है वो ये बतलाता है कि हम मानने वाले नहीं हैं। क्योंकि जो स्थितियां हैं, परिस्थितियां हैं, वो यही बतलाती है कि प्रहलाद यादव के जाने के बाद राजबल्लभ यादव एक ऐसा स्तंभ था आरजेडी का जिसने राजद के निर्माण में अपना खून पसीना सारा बहाया, पूरा परिवार लगा रहा राजद को आगे बढ़ाने में, लालू परिवार को आगे बढ़ाने में। लेकिन जब टिकट देने की बारी आई तो वो टिकट मिल गया श्रवण कुशवाहा को। तो विनोद यादव बेहद नाराज हैं और 28 तारीख को हो सकता है नवादा से उनका भी नॉमिनेशन हो जाएगा। और जब ये नॉमिनेशन हो जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि यादव वोटों का रुझान किधर होगा। क्या लालू प्रसाद की बात मानेंगे यादव नवादा के, या फिर विनोद यादव राजबल्लभ यादव की बात मानेंगे? ये एक बड़ा सवाल नवादा में गूंज रहा है। लेकिन जो तेवर है विनोद यादव के, लगता नहीं कि वो मानने वाले हैं। इसके अलावा बात कर लीजिए पूर्णिया की, जहां पर बीमा भारती ने अपना दावा पेश कर दिया है, शामिल हो चुकी है आरजेडी में, जेडीयू की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया, पूरी तैयारी है पूर्णिया से लोकसभा चुनाव लड़ने का। लेकिन पप्पू यादव मानेंगे नहीं। उनके समर्थकों का कहना है और खुद पप्पू यादव का कहना है कि प्राण चला जाएगा लेकिन पूर्णिया को हम छोड़ने वाले नहीं हैं। अगर ऐसी परिस्थिति आएगी तो सभी 40 सीटों पर चुनाव लड़ा जाएगा और सबसे बड़ा चुनाव पूर्णिया में होगा, जहां पप्पू यादव अपना दावा तो पहले पेश ही कर चुके हैं और मजबूती से चुनाव लड़ेंगे। पप्पू यादव के समर्थक कहते हैं कि आने दीजिए बीमा भारती को, क्या अंतर पड़ता है, अति पिछड़ा वोट काटेंगी, अति पिछड़ा वोट तो एनडीए का ही कटेगा, बहुत नुकसान कांग्रेस या महागठबंधन को होने वाला नहीं है, आ भी जाए तो फर्क नहीं पड़ता। लेकिन बीमा यादव के प्रति जो सहानुभूति है, बार बार वो रोक के कहती हैं कि नीतीश कुमार ने अति पिछड़ों का जो है बहुत नुकसान कर दिया, उनको सम्मान नहीं दिया, औरतों का सम्मान नहीं हुआ, इसीलिए वो पार्टी छोड़कर अपने पुराने घर में चली आई है। तो ये है बगावत की कहानी पूर्णिया की। एक बगावत सिवान में बिछड़ी हुई है, वो बगावत है क्या? देखिए, एक बैठक हुई है जिसमें हीना साहब, ओम प्रकाश यादव और कविता सिंह, जिनका टिकट कट गया है, इन तीनों की एक बैठक हुई है। ये तय हुआ है कि इन तीनों में से किसी एक को चुनाव लड़ना है और दो लोग उनका समर्थन करेंगे। इसका मतलब है कि अगर ये योजना जमीन पर उतर गई तो यकीन मानिए कि बहुत ही मुश्किल हो जाएगा महागठबंधन को भी और एनडीए को भी। ज्यादा उम्मीद है कि हिना साहब वहां से चुनाव लड़ेगी और ये बताने की कोशिश करेगी कि सिवान में उन्हीं का सिक्का चलेगा, जिस तरह से उनके पति शहाबुद्दीन का सिक्का चलता है। तो ये कहानी बगावत की है हर जगह। देखिए, अभी सीट का जो घोषणा होना है बीजेपी के तरफ से वो नहीं आया है। उसके आने के बाद ये सिलसिला और तेज हो जाएगा। जनता दल यूनाइटेड में तो सिलसिला तेज है ही। देखिए, जो रालोसपा के प्रदेश अध्यक्ष थे उनकी पत्नी को विजय लक्ष्मी को टिकट दे दिया गया। अब प्रदेश अध्यक्ष ही भाग गए उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी का। उपेंद्र कुशवाहा कहते हैं कि और कैंडिडेट चाहिए तो हम दे सकते हैं। तो प्रदेश अध्यक्ष की भी तोड़ा तोड़ी हो रही है। तो क्या मैसेज है एनडीए के तरफ कि हम एक दूसरे को डिस्टर्ब करेंगे, राजद से और लालू प्रसाद से तो बाद में निपट जाएंगे, पहले खुद अपना निपट लेते हैं। तो इस तरह की चीजें बता रही है कि बगावत का सुर बिहार के सियासत में बढ़ने वाला है और भाजपा के जैसे ही उम्मीदवारों का ऐलान होगा, एक लंबी फहरिस्त है, सिलसिला शुरू हो सकता है कि क्या हो और क्या नहीं हो। तो इंतजार करिए, महागठबंधन की तो अपनी बात चल ही रही है एनडीए की सीटों के ऐलान का कि वो ऐलान कब होता है। और सबसे ज्यादा जो मारामारी और बगावत होगा वो चिराग पासवान की पार्टी में होने वाला है। देखिए, रामपुकार जी थे, इस्तीफा दे दिया उन्होंने, चले आए बीजेपी में शामिल हो गए। तो बहुत सारे नेता ऐसे जिनको टिकट मिलने की अभी भी आस है या जिनके समर्थकों को ये आस है कि उनके नेता को टिकट मिलेगा, वो टिकट अगर नहीं मिलेगा तो फिर कोई मानने वाला नहीं है कि 24 का चुनाव एक कुछ ऐसे तेवर के साथ है जिसमें कोई किसी की बात मानने को तैयार नहीं है। ये कह के कि कोई आश्वासन दे के, प्रलोभन दे के कोई किसी को मना लेगा, लगता नहीं कि इस चुनाव में वो फिजा है, क्योंकि सब लोग की अपनी महत्वाकांक्षा है और सब लोग इंतजार कर रहे थे कि इस बार उनका जरूर भला होगा। पहले ही से आग लगी हुई है, एमएलसी को मंत्री बनाया गया, एमएलए लोग को नहीं बनाया गया। आग तो पहले से लगी हुई है एनडीए में। आप घोषणा होने दीजिए उम्मीदवारों का, फिर देखिएगा कि क्या है बगावत का सुर। अभी तो हल्के फल्के झलकियां दिखाई पड़ रही है एनडीए में और महागठबंधन में। सिवान में दिखाई पड़ रहा है, नवादा में दिखाई पड़ रहा है, आपको मधेपुरा में दिखाई पड़ रहा है। बहुत सारे इलाके हैं कि जहां पर ये दिखने लगा है कि ये कोई किसी की बात मानने को तैयार नहीं है। लेकिन जब सारे सीटों का ऐलान हो जाएगा प्रत्याशियों का, तब इसकी एक बाढ़ आने वाली है। और जिस तरह से ऐलान किया विनोद यादव ने कि 28 तारीख को वो अपना नॉमिनेशन भी करेंगे, इसके बाद नवादा की जो राजनीतिक सरगर्मी है सातवें आसमान पर है कि अब क्या होगा श्रवण कुशवाहा का। श्रवण कुशवाहा, विनोद यादव, उनके बेटे जो है उनके खिलाफ चुनाव लड़ते रहे हैं, लड़ते रहे हैं, हारते रहे हैं, चुनाव खूब लड़ते हैं श्रवण कुशवाहा। पांच छह चुनाव लड़ चुके हैं इधर हाल फिलहाल में, सफलता नहीं मिली वो अलग कहानी है, लेकिन चुनाव लड़ने का शौक उनको है। और इस बार तो मौका भी मिल गया, आरजेडी का टिकट ही मिल गया, तो इस बार तो पूरी मजबूती से लड़ेंगे वो। लेकिन लड़ाई जब होगी नवादा में तो राजबल्लभ यादव के परिवार की ताकत का भी टेस्ट हो जाएगा, अग्नि परीक्षा हो जाएगी कि जो यादवों का हुजूम है, जो यादव वोटर है, वो किसको वोट करते हैं।
तो इंतजार तो करना होगा, लेकिन बगावती तेवर वाला ये चुनाव बिहार के लिए अपने आप में अजूबा है। और सबसे अजूबी बात यह है कि कोई किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं है। तो देखते रहिए Capital TV Bihar. Bihar की चालीसों सीटों में ये जो बगावती तेवर है, इससे हम आपको लगातार रूबरू कराते रहेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।